हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Suresh Kumar Sharma, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। सरकार द्वारा चलाई गई सरकारी योजनाओं का लाभ आधार कार्ड की मदद से लाभार्थियों तक पहुंचाया जाता है, परंतु बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनके आधार कार्ड के अंदर कोई ना कोई गलती होने के कारण उन तक सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं पहुंच पाता। इसीलिए आधार कार्ड को लेकर UIDAI की तरफ से नए नए अपडेट जारी किए जाते हैं। तो यदि अब आप सरकारी योजनाओं का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको अपने आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कराना होगा। इसे लेकर UIDAI की तरफ से नया अपडेट जारी किया गया है, जिस अपडेट के बारे में हम आपको आगे बताने वाले हैं। और साथ ही हम आपको बताएंगे कि आप आधार कार्ड के साथ में अपने डॉक्यूमेंट्स को कैसे कैसे अपडेट करा सकते हैं और किन लोगों के लिए आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कराना जरूरी है। सबसे पहले तो आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स अपडेट कराने को लेकर पीआईबी की तरफ से एक press release जारी की गई है। आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स अपडेट कराने को लेकर P I B dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाकर आप इस press release को डाउनलोड कर कर देख सकते हैं। आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स अपडेट कराने को लेकर UIDAI की तरफ से भी बयान जारी किया गया है और UIDAI के बयान के अंदर साफ तौर पर कहा गया है कि जिन लोगों को आधार कार्ड जारी हुए 10 साल या फिर 10 साल से ज्यादा का समय हो चुका है और इन 10 सालों के अंदर उन लोगों ने अपने आधार कार्ड के अंदर कोई भी अपडेटेशन नहीं कराया है, ऐसे लोगों से अनुरोध किया जाता है कि वो अपने डॉक्यूमेंट्स को आधार कार्ड के साथ में अपडेट कराएं, क्योंकि 10 साल का समय बहुत लंबा समय होता है। 10 सालों के अंदर व्यक्ति के घर का पता तक बदल जाता है और भी बहुत सारे अपडेट हैं जो कि आधार कार्ड के अंदर समय-समय पर कराना जरूरी होते हैं। इसलिए यदि आपका आधार कार्ड बने हुए 10 साल का समय हो चुका है या फिर 10 साल से ज़्यादा का समय हो चुका है तो आपसे UIDAI की तरफ से ये अनुरोध किया जाता है कि आप अपने आधार कार्ड के साथ में अपने नए डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कराएं। अब आपके मन में आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स अपडेट कराने को लेकर कई सारे सवाल आ रहे होंगे, जैसे कि आधार कार्ड अपडेट कराने के लिए आपको क्या किसी तरीके का कोई चार्ज देना होता है, या फिर आप अपने आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स को कैसे कैसे अपडेट करा सकते हैं, और यदि आप अपने आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स को अपडेट नहीं कराते हैं तो क्या अब आपको सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं मिलेगा। तो आइए इन सारे सवालों के जवाब आपको हम स्टेप बाय स्टेप दे देते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि यदि आप अपने आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट को अपडेट कराते हैं तो इसके लिए आपको कुछ शुल्क देना होता है। अब सवाल आता है कि आप अपने आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट्स को कैसे कैसे अपडेट करा सकते हैं। तो आपको बता दें कि आप आधार कार्ड के साथ में अपने डॉक्यूमेंट्स को ऑनलाइन भी अपडेट करा सकते हैं। इस पर हमने ऑलरेडी वीडियोस बनाए हुए हैं, वो सारे वीडियोस आपको हमारी आधार कार्ड की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, क्योंकि आधार कार्ड के साथ में ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स अपडेट कराने की सुविधा UIDAI की तरफ से दी जाती है। और यदि आप खुद से ऑनलाइन आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट अपडेट नहीं करा सकते तो आप आधार केंद्रों पर जाकर आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट को अपडेट करा सकते हैं। वैसे हम आपको बता दें कि यदि आपने 10 साल से अपने आधार कार्ड के अंदर किसी भी तरीके का अपडेटेशन नहीं करवाया है तो आपको आधार केंद्र पर जाकर ही अपने आधार कार्ड को अपडेट कराना चाहिए, क्योंकि आधार केंद्र पर जाकर आपके आधार कार्ड को पूरी तरह से अपडेट कर दिया जाता है। अब आते हैं उस तीसरे सवाल पर जिसके अंदर कहा गया है कि यदि आपका आधार कार्ड 10 साल पुराना है और आप अपने आधार कार्ड के साथ में डॉक्यूमेंट को अपडेट नहीं कराते हैं तो अब आप सरकारी योजनाओं का लाभ ले सकते हैं या नहीं। तो आपको बता दें कि UIDAI की तरफ से ऐसा कोई भी बयान जारी नहीं किया गया है कि यदि आपका आधार कार्ड 10 साल पुराना है और आपने उसके अंदर कोई भी अपडेटेशन नहीं करवाया है तो आप अब सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं ले सकते। आप जिस तरह से सरकारी योजनाओं का लाभ लेते आ रहे हैं वैसे ही आप आगे भी लेते रहेंगे। केवल UIDAI की तरफ से आपसे अनुरोध किया गया है कि आप अपने आधार कार्ड के अंदर यदि 10 साल से आपने कोई भी अपडेटेशन नहीं करवाया है तो आप उसमें अपने घर का पता, अपनी डिटेल्स को अपडेट करवा लें ताकि आपको पहचानने में सरकार को किसी भी तरीके की परेशानी का सामना ना करना पड़े।
सो आई फ्रेंड, ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा। यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों व्हाट्सएप और फेसबुक पर। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बराबर में बेल का आइकॉन है उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम इस चैनल पर अपना कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।